हेलो गाइस, मेरा नाम है विजय और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel info with Vijay. So guys, इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे प्रोटोटाइपिंग की हमारी इस पर्टिकुलर your hashtag app के अंदर। सो, चलिए क्लिक करते हैं प्रोटोटाइप के अंदर। तो उससे पहले मैं बताना चाहता हूँ, अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप उन वीडियोस को देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि कैसे डिफरेंट स्क्रीन क्रिएट होंगी, क्योंकि हमारे को प्लानिंग करनी होगी इस पर्टिकुलर application की, तभी हम इसे प्रॉपरली adobe xd के अंदर डिजाइन कर पाएंगे और साथ साथ हम इसी के एसेट्स को यूज करेंगे या फिर हम इसी को एज अ रेफरेंस यूज करेंगे हमारी एंड्रॉइड स्टूडियो के अंदर जब हम इस application को डेवलप करेंगे। So let's get start with this video. तो सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा प्रोटोटाइप पे। तो अब हम आ चुके हैं एनिमेशन के अंदर। मीन्स अब यहाँ पे हम जो भी कुछ क्लिक करेंगे तो उस पर एक एनिमेशन सेट होगा। तो सबसे पहले जैसे कि हम अपने कॉन्टैक्ट पे क्लिक करते हैं तो हम जाना चाहते हैं कॉन्टैक्ट पेज पे, तो ये मैं सिलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ से आप एनिमेशन को चेंज कर सकते हो, जैसे कि प्रिजर्व स्क्रॉलिंग पोजीशन। तो ऑन टैप, यहाँ पे मैं टैप पे जब हम करेंगे यानी जब हम क्लिक करेंगे तो एक्चुअली में एंड्रॉइड जो स्मार्टफोन तो उसके अंदर हमारा वो टैप इवेंट होता है। तो जब हम टैप करेंगे ऑन कॉन्टैक्ट पे तो हम इस पर्टिकुलर स्क्रीन के अंदर आ जाएंगे। इसके साथ जैसे ही हम अबाउट अस पे क्लिक करेंगे और उससे पहले यहाँ पे आप डिफरेंट एनिमेशंस भी सिलेक्ट कर सकते हैं, आप ऑटो एनिमेट ले सकते हो, ओवरले ले सकते हो। तो इस बार ही मैं यहाँ पे ट्रांजिशन रहने देता हूँ। Then इसके बाद हम एक बार इसको रन करके देखते हैं। तो ये हमारी मेन है और इसे मैंने होम सेट कर रखा है। तो अगर आप देखें इसे थोड़ा सा जूम करके तो ये हमारा होम स्क्रीन है, मीन्स यहाँ से हमारी एनिमेशन स्टार्ट होगी। तो मेन स्क्रीन को सिलेक्ट करो, then यहाँ पे मैं रन को क्लिक करूंगा और आप देख सकते हो ये आ चुकी है हमारी application अडोबी रन इन्वायरमेंट में। तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करता हूँ कॉन्टैक्ट पे, तो आप देख सकते हो एक सिंपल सा इफेक्ट आया जो कि ट्रांजिशन। अब यहाँ से जाने का, बैक जाने का ऑप्शन नहीं है क्योंकि हम चाहे तो इन पे क्लिक करें तो इन पे हमने कोई फंक्शनैलिटी सेट नहीं करी। तो ये तो एंड्रॉइड स्मार्टफोन की फंक्शनैलिटी होती है कि जैसे मिनिमाइज कर देता है, होम स्क्रीन पे ले जाता है, ये एक्चुअली ऑप्शन स्क्रीन होती है। या तो हम इस पर क्लिक करें तो हमारी ये पूरी की पूरी स्क्रीन ओपन हो जाए, और अगर हम बैक पे क्लिक करें तो हम प्रीवियस जो भी हमारी स्क्रीन से हम आए हैं उस पर हम चले जाएं। तो अब हमारे को इस पे और इस पर्टिकुलर बटन पे एनिमेशन को सेट करना है। तो मैं बंद करता हूँ application को और वापस से जाता हूँ। तो यहाँ पे जैसे ही हम इस पे आ जाते हैं तो यहाँ से वापस हमारे को जाना है हमारी इसी स्क्रीन के अंदर जो कि है मेन स्क्रीन। एंड ऑल्सो अगर हम इस बैक बटन का यूज़ करते हैं तो हमारे को इसको अंदर भी सेम ही स्क्रीन पे जाना है जो कि हमारी है होम स्क्रीन, जो कि हमारी मेन स्क्रीन है। ओके गाइस, तो अब यहाँ से हमारी कॉन्टैक्ट की एनिमेशंस तो सेट हो चुकी हैं। अब मैं आपको रन करके दिखाता हूँ फिर से। तो मेन स्क्रीन को सिलेक्ट करो और रन करके देखो तो आप देख सकते हो ये आ चुके हैं हम कॉन्टैक्ट पे। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ हम आ चुके कॉन्टैक्ट। अब मैं चाहे इस पर क्लिक करूँ या इस पर, तो आप देख सकते हो कर्सर की पोजीशन चेंज हो रही है। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, हम वापस आ चुके हैं हमारी होम स्क्रीन जो कि हमारी मेन स्क्रीन है application की। क्लोज करता हूँ मैं इसी के तरीके से एनिमेशन सेट करता हूँ हमारे अबाउट अस पेज पे। तो क्लिक करते हैं और यहाँ से अबाउट अस को क्लिक करते हैं और लेके आते हैं हमारे अबाउट अस स्क्रीन के अंदर। सिमिलरली फिर से इस बटन पे जब हम क्लिक करेंगे जो कि हैमबर्गर आइकन है, तो हम जाना चाहते हैं अबाउट अस पे। एंड then इसके बाद जैसे हम बैक बटन पे क्लिक करें तो सिमिलरली फिर से हम जाएं हमारी मेन स्क्रीन पे।
तो मैं फिर से आपको application रन करके दिखाता हूँ। तो मेन स्क्रीन सेलेक्ट करते हैं, then उसके बाद रन करते हैं। अब मैं अबाउट स्क्रीन पे, तो आप देख सकते हो ये आ चुके हैं हम अबाउट स्क्रीन पे। बैक बटन दबाता हूँ तो हम जाते जाते हैं वापस से होम स्क्रीन पे। तो इस तरीके से है। अब गाइस जैसे यूजर होम पे क्लिक करेगा तो होम स्क्रीन हमारी ये है जो कि लिस्ट ऑफ हैशटैग स्क्रीन है। तो जब बाय डिफॉल्ट हमारी यही स्क्रीन लॉन्च होगी जब भी हम application रन करेंगे, पर जब यूजर होम पे क्लिक करेगा तो एक्चुअली हमारे को इस स्क्रीन पे आना है। तो ये हमारी स्क्रीन है। Then इसके बाद जब हम इस पे क्लिक करेंगे बटन पे तो ये पर्टिकुलरली हमें वापस मेन स्क्रीन पे ले जाएगी। तो चलिए अब फिर से रन करके देखते हैं। आपको मैं छोटी छोटी एनिमेशन लगा के एक एक बार रन करके दिखा रहा हूँ सो that आप कंफ्यूज ना हो। तो यहाँ पे मैं होम पे क्लिक करता हूँ। Now we are inside the list screen. तो आप देख सकते हो मैं आपको यहाँ पे जब स्क्रॉलिंग करनी है तो आपको माउस व्हील का यूज करना होगा। तो आप देख सकते हो ये लिस्ट ऑफ स्क्रीन स्क्रॉलेबल्स है, यानी ऑटोमेटिकली स्क्रॉलिंग बिहेवियर आ चुका है। हमारे को इसके लिए कुछ करना नहीं पड़ा। तो adobe xd ऑटोमेटिकली ये जानेगा कि लिस्ट ऑफ इसके अंदर एलिमेंट्स है जो कि हमारा ये पर्टिकुलर आर्ट बोर्ड है, क्योंकि काफी लंबा आर्ट बोर्ड है एज कंपेयर टू बाकी सबके। और अगर ये और भी लंबा होता है क्योंकि मैंने इसके अंदर एलिमेंट्स कम डाले हैं, मैंने ऑलमोस्ट इसके अंदर सिर्फ सिक्स ही एलिमेंट्स डाले हैं। आपको ज़्यादा डालने होंगे तभी आप एक पर्टिकुलर ऐप को रिलीज कर सकते हो प्ले स्टोर पे। तो जस्ट डेमोन्स्ट्रेशन पर्पज के लिए मैं सिर्फ सिक्स या टेन एलिमेंट्स ही इंसर्ट करूंगा जब मैं application को बनाऊंगा android स्टूडियो के अंदर भी। Then वापस से अगर मैं इसे बैक पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे बैक बटन जो ये एक्चुअली में वापस से हमारे को लिस्ट ऑफ स्क्रीन पे लेके जाना है। मीन जैसे हम इस पे बैक पे क्लिक करें या इस वाले बैक पे, तो हमारे को वापस से वो लिस्ट ऑफ स्क्रीन पे ले जाए। तो चलिए करते हैं। तो अब यहाँ पे हम इस पे क्लिक करेंगे तो ये हमारे को ले जाएगा लिस्ट ऑफ हैशटैग के अंदर, और इस बैक बटन पे अगर हम क्लिक करेंगे तो ये हमारे को ले जाएगा लिस्ट ऑफ हैशटैग के अंदर। लेकिन अगर हम इसके बैक बटन पे क्लिक करेंगे तो एक्चुअली में हमारी application ही क्लोज हो जाएगी। तो उसके लिए हमारे को यहाँ पे एनिमेशन लगाने की जरूरत नहीं है। Then अगर हम इस बटन पे क्लिक करते हैं तो वही सिमिलरली हमने इसी को स्टार्ट करना है मेन स्क्रीन को। तब यहाँ तक हमारी ये पहली जो चार स्क्रीन है इनके अंदर एनिमेशन सेट हो चुका है। नेक्स्ट अब आ जाते हैं हमारे यहाँ पे जब हम कंटेंट स्क्रीन के ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे अगर आप देखें तो मैंने जो आपको बताया था कि जो हम एलिमेंट पे पूरे हम लिसनर नहीं सेट करेंगे, मीन्स ये पूरी जो इमेज है ना ही इस बटन पे ना ही ये फायर, हम सिर्फ जो एनिमेशन सेट करेंगे वो इस बटन पे करेंगे। तो इसको हम क्लिक करेंगे तो यहाँ से एनिमेशन हम ले जाएंगे इस पर्टिकुलर स्क्रीन पे। तो सिमिलरली आप किसी पे भी क्लिक करोगे तो सब पे यहीं पे जाएगा एनिमेशन। तो मैं सिर्फ तीन पे लगा देता हूँ, बाकी सबका सिमिलर अपना अपना कंटेंट होगा। तो हमने एक ही स्क्रीन बनाई है जो कि फ्री फायर की है। तो मैंने एवेंजर और गॉड ऑफ वार की स्क्रीन भी इसी के अंदर बस लगा दी है, क्योंकि इन बटन पे क्लिक करेगा तो ये पर्टिकुलर यहीं पे आएगा। हालांकि ये फ्री फायर का ही कंटेंट मैंने सिर्फ बनाया है just for the demonstration purpose कि अगर आप एवेंजर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एवेंजर के टैग्स शो होंगे, अगर आप गॉड ऑफ वार पे करोगे तो गॉड ऑफ वार के। Then अभी जैसे हम कंटेंट स्क्रीन पे आ चुके हैं, अब यहाँ पे जब हम इस बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारे को इस स्क्रीन को ओपन नहीं करना है जो कि लिस्ट ऑफ हैशटैग है, हमारे को फिर से जो हमारा नेविगेशन स्क्रीन है इसको ओपन करना है। तो वापस से मैं यहाँ से एनिमेशन सेट कर देता हूँ हमारे मेन स्क्रीन के अंदर। एंड then guys अब इसके बाद मैं यहाँ से रन करता हूँ application को। तो मेन स्क्रीन को सिलेक्ट करो, ये होम स्क्रीन है। Then मैं रन करके दिखाता हूँ आपको। तो आ चुके हैं हम adobe xd environment में, जो कि है रन इन्वायरमेंट। तो होम पे क्लिक करता हूँ। Then यहाँ पे आप देख सकते हो फ्री फायर। लेकिन एक चीज़ की मैंने गलती करी, मैंने आपको बताया कि जैसे ही हम application लॉन्च करेंगे तो लिस्ट ऑफ हैशटैग ऐप पहले रन होगी, तो हमें इसे होम स्क्रीन बनाना होगा। तो मैं इस पर आपको क्लिक करके दिखाता हूँ। तो ये आ चुके हैं हम फ्री फायर पे। वापस से इस पर क्लिक करते तो हम आ चुके हैं यहाँ पे। तो गाइस अब हमारे को लिस्ट ऑफ जो हमारी होम स्क्रीन उसको हमें चेंज करना है।
तो गाइस आपको यहाँ पे लिस्ट ऑफ हैशटैग्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो होम आइकन आ रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। अब आप देख सकते हैं ब्लू हाईलाइटेड हो रहा है ग्रे से, तो यानी अब हमारी जब application हम रन करेंगे तो हम इसी स्क्रीन से स्टार्ट करेंगे। तो चलिए रन करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं लिस्ट ऑफ हैशटैग से हमारी application रन हो रही है। तो अब यहाँ पे जो लिसनर मैंने सेट कर रखा है, मीन्स जो एनिमेशन सेट किया वो इस पे कर रखा है। तो आगे हम होम स्क्रीन पे होम पे क्लिक करेंगे तो वापस आ गए हम लिस्ट ऑफ हैशटैग स्क्रीन पे। तो ये हमारी एक्चुअल में होम स्क्रीन है। इसके बाद अगर आप देखें तो इन बटन पे मैंने लिसनर सेट करा है। तो हम आ चुके हैं अपनी कंटेंट स्क्रीन पे। तो अभी कंटेंट स्क्रीन पे हमने किसी भी बटन पे हमने अपना एनिमेशन सेट नहीं कर रखा। तो चलिए करते हैं सेट। सिर्फ हमने एक पे कर रखा था, जो कि ये थी हमारी पर्टिकुलर नेविगेशन बार बटन। तो चलिए सेट करते हैं लिसनर अब हमारे इस पर्टिकुलर बटन पे। तो जब हम होम पे क्लिक करेंगे तो वापस से हमारे को होम स्क्रीन ओपन करनी है, जो कि ये हमारी होम स्क्रीन है, लिस्ट ऑफ हैशटैग ये हमारी होम स्क्रीन है। Then copy screen पे जैसे कॉपी बटन पे हम क्लिक करेंगे, जैसे कि ये हमारा कॉपी बटन है, तो कॉपी बटन पे हमें एनिमेशन सेट करना है। तो ये है हमारी कॉपी स्क्रीन, तो हम इस पे जाएंगे। Then जब बैक बटन पे क्लिक करेंगे तो वापस से हम कॉपी स्क्रीन पे चले जाएंगे, जो हमारी कंटेंट स्क्रीन है, ये वाली स्क्रीन। इसके बाद ये हमारी कंटेंट टू स्क्रीन है। तो जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो हम यहाँ पे आ जाएंगे, और जब हम वापस से जब हम इस पर क्लिक करेंगे बैक बटन पे तो वापस से हम कंटेंट स्क्रीन पे चलेंगे। तो ये एक्चुअली में एक डमी स्क्रीन है। हालांकि android स्टूडियो में हमारे पास पूरी फुल कंट्रोल होगा इस पर्टिकुलर चीज़ का, लेकिन अभी सिर्फ इतना ही कंट्रोल है। तो कॉपी टू क्लिपबोर्ड होने के बाद वापस इसी स्क्रीन पे रहेगा, तो एक ही ऑप्शन रहेगा कि हम बैक बटन पे प्रेस करके वापस से जा सकें, या फिर आप चाहें तो इसको भी आप ऐड कर सकते हैं, जो कि हमें वापस ले जाएगा यहाँ से हमारे इस स्क्रीन के अंदर। क्योंकि हैमबर्गर आइकन है तो इससे तो हम इसी स्क्रीन को ओपन करेंगे, जो कि हमारा है नेविगेशन मेन्यू। ये हो चुका है। अब जब इस पर आप आपको बटन्स पे नहीं लगानी है एनिमेशन, क्योंकि यहाँ पे हम इसी पे फोकस कर रहे हैं। ये तो जस्ट एक डमी स्क्रीन थी। हमने बैक बटन की भी फंक्शनलिटी लगा दी है दोनों के अंदर, एंड कॉपी स्क्रीन भी हो गया। तो अब हमारा जो लास्ट बटन है वो है शेयर बटन। तो शेयर बटन पे जब हम क्लिक करेंगे तो हमारे को इस स्क्रीन के अंदर जाना है, तो ये होगा। Then इसके बाद हम जब बैक बटन पे क्लिक करेंगे तो वापस हम इसी स्क्रीन पे आ जाएंगे। तो गाइस अब हमारी पूरी की पूरी एनिमेशन सेट हो चुकी है। अगर आपको कंफ्यूजिंग लग रहा है तो थोड़ा आप इसे बीच बीच में पॉज करके वीडियो को देख सकते हो और समझ सकते हो कि कहाँ पे मैंने किस एक्चुअली में स्क्रीन के अंदर कनेक्शन बनाया है, जो कि हमारे आर्टबोर्ड है। तो चलिए अब application को रन करते हैं inside the Adobe run environment. तो आप देख सकते हैं ये हमारी application रन हो रही है। तो चलिए अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ, तो मैं आ चुका हूँ कंटेंट स्क्रीन पे। होम पे क्लिक करता हूँ तो वापस आ गया मैं हमारी लिस्ट ऑफ हैशटैग स्क्रीन पे। फिर से क्लिक करता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो कॉपी स्क्रीन पे आ गए। अब सिर्फ बैक जाने का ही ऑप्शन है, तो बैक यहाँ पे वापस आ गए हमारी कंटेंट स्क्रीन पे। रीजनरेट पे क्लिक करते हो तो आप देख सकते हो हैशटैग रीजनरेट हो गए, बाकी सब कुछ सेम है। लेकिन यहाँ पे सिर्फ जाने का सिर्फ ऑप्शन एक ही है, या तो आप इस पर क्लिक करें या तो इस पर बैक बटन पे क्लिक करते हैं तो वापस आ गए हम हमारी कंटेंट स्क्रीन पे। Then इसके बाद यहाँ पे मैं शेयर पे क्लिक करता हूँ तो हम आ चुके हैं शेयर स्क्रीन पे। तो इसके बाद सिर्फ बैक जाने का ही ऑप्शन है। तो ऑलमोस्ट आपको 80% ये आपको यूआई का ओवरव्यू दे देता है, ताकि क्लाइंट सेटिस्फाइड हो जाए कि आपने क्या application बना रहे हो। तो गाइस इससे आपको फायदा ये है कि आप जैसे पूरी की पूरी application को प्रोटोटाइप यहीं पे कर सकते हो एंड कुछ चेंजेस करने आप यहीं पे चेंजेस कर सकते हो। अगर क्लाइंट बोले कि मुझे राउंडेड कॉर्नर नहीं चाहिए, मुझे एजिस वाले कॉर्नर चाहिए, मेरे को स्क्वायर की फॉर्म में चाहिए, रेक्टेंगल की तिक्खी फॉर्म में चाहिए, जैसे कि हमारा आर्ट बोर्ड है, कॉर्नर बिल्कुल मुझे शार्प चाहिए, तो आप उस तरीके से कर सकते हो। आप इसका कलर चेंज कर सकते हो। वो बोले मुझे गेम थीम नहीं चाहिए, मुझे कुछ और चाहिए, तो आप यहीं पे ही चेंजेस कर सकते हो। आपको सिर्फ इमेज चेंज करने में कितना टाइम लगेगा, हार्डली सिक्स या सेवन मिनट्स लगेंगे।
उसके बाद आप दोबारा से क्लाइंट को दिखा सकते हो ये पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है, या आप एक्शन बार का कलर चेंज कर सकते हो। तो before start coding inside the Android Studio आप इसे चेंजेस कर सकते हो और आपका काफ़ी टाइम सेव है, क्योंकि अगर इस ऐप को आप डेवलप करने लगोगे android studio में तो ऑलमोस्ट आपको एक हफ्ता तो लग ही जाएगा अगर आप सिंगल हो, मीन सिंगल डेवलपर हो। अगर आप दो तीन डेवलपर में तो भी आपको कम से कम तीन दिन तो लग ही जाएंगे इस ऐप को डेवलप करने में। सो ये है फ़ायदा adobe xd का, UI UX का। That is the reason कि UI UX के जो पैकेजेस होते हैं, मीन्स जो उनके प्रोजेक्ट के पैकेजेस होते हैं काफ़ी महंगे होते हैं। तो हम आने वाले फ्यूचर में देखेंगे कैसे हम अपने इन यूआईज को सेल कर सकते हैं तो हम डिफरेंट वेबसाइट, जब हमारी स्किल्स धीरे धीरे इंप्रूव होती जाएगी। तो अभी तो मैं सिखा रहा हूँ, that is the reason मैं सिंपल एग्जाम्पल्स चेक रहा हूँ। ज़्यादा आने वाले टाइम में मैं ज़्यादा कॉम्प्लेक्स एग्जाम्पल्स भी लूँगा। So that's it for this video guide. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। चैनल पर चैनल को Subscribe करें by pressing the bell icon, ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे मैं नई वीडियोस अपलोड करता हूँ। Thank you for watching guys, see you in the next video.